दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी जो तयार वर्मी कंपोस्ट है उसमें जो केंचुएं हैं वो किस तरह से जो हमारा कच्चा गोबर है उसमें ट्रांसफर हो रहे हैं क्यूंकि हमारा जो कच्चा गोबर है वो इतने अच्छी मात्रा में ठंडा हो चुका है कि वो केंचुओं के खाने लाइक हो चुका है हमारा कोई भी किसान भाई या जो भी इस काम को शुरू करना जाता है वो स्क्रीन पर दियो है नंबर पर हमें कॉंटेक्ट कर सकते कर भी कर जा जाओ है कि अच्छी कर दो कर सकते बादा नंबर भी को शुका है झाल झाल